तो सेक्शन ए की बात करते हैं अपन। सेक्शन ए के अंदर exercise one part one section A, इसके अंदर अगर ए वन सवाल की बात की जाए तो आपको हाइड्रोजन का वॉल्यूम पूछा है at S T P that contains as many hydrogen atom as 90 gram, 98 gram H3PO4। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि H3PO4 का अगर 98 ग्राम सैंपल है तो इसके मोल्स आएँगे 98 अपॉन ग्राम मोलर मास 98 which is 1। Moles 1 अगर आ जाएँगे तो मोल्स ऑफ हाइड्रोजन एटम एक के अंदर तीन होते हैं तो तीन मोल हाइड्रोजन एटम के आ जाएँगे आपके पास। और अगर तीन मोल्स हाइड्रोजन एटम से तो इनके corresponding moles of H two gas कितना होगा? Moles of H two gas रहेगा आपका थ्री बाय टू। क्यों? क्योंकि दो मोल हाइड्रोजन एटम कंबाइन कर एक मोल एच टू गैस बनाएगा। ऐसा सोच सकते हैं कि moles of hydrogen gas three by two इसलिए होंगे क्योंकि अगर इसका एक मोल होता तो हाइड्रोजन एटम होते दो, तो अगर थ्री बाई टू मोल्स होंगे तो हाइड्रोजन एटम हो जाएँगे आपके थ्री। ऐसा सोच सकते हैं कि दो एटम मिलकर अगर एक मोल बना रहा है, दो एटम मिलकर अगर एक एच टू का मॉलिक्यूल बना रहा है तो थ्री मोल्स के करस्पॉन्डिंग एच टू गैस के मोल्स आएँगे आपके थ्री बाय टू। अगर आपको मोल्स मिल चुके हैं थ्री बाई टू तो आपको पूछा रहा है वॉल्यूम एट एस टी पी, तो volume at S T P can be directly written as moles into 22.7। तो वैल्यू सब्सटीट्यूट करके आप यहाँ पे आंसर निकाल सकते हैं ए वन के अंदर। ये ए वन था आपका। ए टू की बात करें अगर अपन, ए टू के अंदर 40 मिलीग्राम गैसियस सब्सटेंस ऑक्यूपाई इतना वॉल्यूम, इतना प्रेशर, इतना टेम्परेचर, तो एटॉमिक मास कितना होगा? तो आपको अगर प्रेशर गिवन है एज 1 एटीएम, वॉल्यूम गिवन है एज 4.8 एम एल, तो 4.8 एम एल को आप 4.8 बाय थाउजेंड कर लीटर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। टेम्परेचर आपको गिवन है एज 300 केल्विन। तो अगर प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर सब कुछ मालूम है तो हम लोग मोल्स निकाल सकते हैं as P V upon R T. R का वैल्यू यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली आप वन बाय ट्वेल्व ले सकते हैं एटीएम लीटर पर मोल केल्विन में। तो यहाँ से आपको मोल्स मिल जाएँगे। यहाँ से आपको मोल्स मिलेंगे किसके? एक्स टू गैस के। तो moles of X two gas अगर आपको मिल चुका है, अब इस मोल्स को आप लिख सकते हैं weight upon gram molar mass. तो यहाँ पर वेट आपको ऑलरेडी दे रखा है एज 40 मिलीग्राम, तो 40 इंटू टेन माइनस थ्री कर कर आपको वेट इन ग्राम्स मिल जाएगा, अपॉन ग्राम मोलर मास मिल जाएगा। तो ग्राम मोलर मास मिल जाएगा आपको एक्स टू का। एक्स टू का अगर आपको ग्राम मोलर मास मिल जाएगा तो एक्स टू का मॉलिक्यूलर मास मिल जाएगा, और अगर एक्स टू का मॉलिक्यूलर मास मिल जाएगा तो जितना एक्स टू का मॉलिक्यूलर मास होगा उसका आधा एक्स का एटॉमिक मास होगा। ये हिंट है, आप ट्राई करना।
बात करें अगर अपन ए थर्ड प्रॉब्लम की, ये हमने एज इलस्ट्रेशन ले रखा है क्लास के अंदर, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे अपने पास नाइट्रोजन है, डाइऑक्साइड है, एच टू गैस है अपने पास, और आपको देखा है कि 66 मास परसेंट नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, और सॉरी नाइट्रस ऑक्साइड है, एन टू है। एज अ क्लास रजिस्ट्रेशन अपन ने देख रखा है, हमने देखा था कि अगर इसका मैं 100 ग्राम कंपाउंड ले लूंगा तो आपको इसका 66 ग्राम मिल जाएगा, आपको इसका 34 ग्राम मिल जाएगा। आप इनके करस्पॉन्डिंग जब मोल्स निकालेंगे weight upon gram molar mass करके, तो इसके मोल्स आएंगे 1.5, इसके मोल्स आएंगे 17। और अगर आपको average molar mass of mixture निकालना है तो molar mass of mixture can be written as total mass upon total moles. तो अगर वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे यहाँ पर तो टोटल मास आ जाएगा आपका 100 ग्राम और टोटल मोल्स आएंगे आपके 18.5। इस तरह से सॉल्व कर कर आप ए थ्री भी कर सकते हैं। Exercise 1 section A part 2 की बात करें, पार्ट 2 में ए वन के अंदर आपको बोला है कि under same condition gases have same number of molecule. Same condition का मतलब होता है जनरली प्रेशर और टेम्परेचर के करस्पॉन्डिंग। तो हम बोलेंगे कि प्रेशर टेम्परेचर भी सेम है और अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सेम है तो आपके मोल्स भी सेम है। तो अगर प्रेशर, टेम्परेचर और मोल्स सब कुछ सेम होगा तो ऑफकोर्स उनमें वॉल्यूम भी इक्वल होगा। पीवी इक्वल टू आरटी से हम बोल सकते हैं कि अगर प्रेशर, टेम्परेचर और मोल्स अगर सेम होंगे तो पीवी इक्वल टू आरटी हम बोल सकते हैं कि वॉल्यूम भी आपका सेम होगा। तो answer will be equal volume. Normal gases होना कोई नेसेसरी नहीं है। 22.4 डेसीमीटर क्यूब ये भी आपका 0 डिग्री सेंटीग्रेड 1 एटीएम पर होता है, जो कि आपको कंडीशन देनी रखी है। और इक्वल नंबर ऑफ एटम्स होना भी कोई नेसेसरी नहीं है, हो सकता है अलग अलग तरह की गैसेस हैं। जैसे मान लो अगर ओजोन गैस हो गया और O2 gas हो गया तो इनके मॉलिक्यूल्स सेम होंगे पर इनके एटम सेम नहीं होंगे। ए टू में अगर देखें अपन 80 ग्राम SOX gas अपने पास, जिसका वॉल्यूम 14 लीटर्स है, प्रेशर आपको दे रखा है, टेम्परेचर आपको दे रखा है, आपको बताना है एक्स कितना होगा। तो आपको ए टू के अंदर प्रेशर दे रखा है आपको एस टू, वॉल्यूम आपको दे रखा है एज 14 लीटर्स, टेम्परेचर आपको दे रखा है as 273 kelvin, this is ATM, this is litres. तो सबसे पहले आप मोल्स निकाल सकते हैं, मोल्स आप निकाल सकते हैं PV अपॉन आर टी। तो पी आपका 2, वॉल्यूम आपका 14 और ये हो जाएगा आपका 273 आर। 273 आर को आप चाहें तो लिख सकते हैं दिस इज 28, और 273 आर को आप लिख सकते हैं एज, uh, 22.4, राइट। तो यहां से आपको मोल्स मिल जाएगा और इसी मोल्स को आप लिख सकते हैं एज, तो मोल्स जाएगा आपका 28 अपॉन 22.4 और इसी मोल्स को मैं लिख सकता हूँ वेट अपॉन ग्राम मोलर मास।
तो SOX अगर आपका गैस है तो इसका ग्राम मोलर मास कितना होगा? सल्फर का 32 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है, तो ये जाएगा आपका 32 प्लस 16x। तो this can return as weight. Weight आपको दे रखा है 80 और ग्राम मोलर मास के हिसाब से अगर देखेंगे तो 32 प्लस 16x। इसको सॉल्व कर कर आप x निकाल सकते हैं, इससे आपका आंसर आ जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं एक न्यू कॉन्सेप्ट के साथ, which is percentage composition and empirical formula calculation. तो बात करते हैं अपन सबसे पहले परसेंटेज कंपोजिशन के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एक हाइड्रोकार्बन ले लेते हैं, सी एक्स एच वाई, एक हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन का मतलब, हाइड्रोकार्बन का मतलब होता है कि इसके अंदर सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन एटम्स हैं। तो मान लेते हैं इस हाइड्रोकार्बन का फॉर्मूला सी एक्स एच वाई है। मैं ये निकालना चाहता हूँ कि इसके अंदर कितना परसेंटेज कार्बन है बाय वेट और कितना परसेंटेज हाइड्रोजन है बाय वेट। इसी को हम बोलते हैं परसेंटेज कंपोजिशन। हम जानना चाहते हैं कि इसके एक सैंपल अगर ले लेते हैं तो इसके अंदर कितना परसेंटेज कार्बन होगा या कितना परसेंटेज हाइड्रोजन है। तो अगर हमें कोई कंपाउंड का मोलिकुलर फॉर्मूला गिवन है तो इजीली हम लोग परसेंटेज कंपोजिशन कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमें इसमें पूछा है कि कितना परसेंटेज कार्बन है तो एज्यूम कर लेते हैं कि लेट से ये एक वन मोल है, इसका अगर एक मोल सैंपल ले लें तो यहाँ से अपन बोल सकते हैं कि जो मोल्स ऑफ कार्बन होगा वो होगा आपका एक्स, क्योंकि वन के करस्पॉन्डिंग एक्स मोल्स आएँगे इसमें, और मोल्स ऑफ हाइड्रोजन जो होंगे वो जाएँगे आपके वाई। अगर इन दोनों के करस्पॉन्डिंग मोल्स आ चुके हैं तो इन दोनों के करस्पॉन्डिंग में वेट भी निकाल सकता हूँ। इसके एक मोल का वेट 12 ग्राम होता है तो एक्स मोल के करस्पॉन्डिंग वेट आ जाएगा आपका ट्वेल्व एक्स ग्राम्स। इसके एक मोल का करस्पॉन्डिंग वेट 1 ग्राम होता है तो वाई ग्राम, वाई मोल के करस्पॉन्डिंग वेट हो जाएगा आपका वाई ग्राम्स। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल वेट जो होगा ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व एक्स प्लस वाई। तो अगर सपोज मुझे यहाँ पर परसेंटेज ऑफ कार्बन निकालना था, हम बात करना चाहते हैं बाय मास, तो percentage of carbon by mass क्या होगा? It will be nothing but weight of carbon upon weight of sample into 100। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि इट विल बी, अगर निकालना चाहें तो वेट ऑफ कार्बन हो जाएगा आपका twelve x upon total weight हो जाएगा आपका twelve x plus Y into hundred. इस तरीके से मैं यहाँ पर परसेंटेज ऑफ कार्बन निकाल सकता हूँ। ऑफकोर्स अगर दो ही एलिमेंट है तो परसेंटेज ऑफ कार्बन अगर निकल जाएगा तो परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन 100 में से सब्ट्रैक्ट करके निकाल सकते हैं, या अगर डायरेक्टली भी लिखना है तो परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन हो जाएगा आपका weight of hydrogen upon weight of sample into one hundred. तो weight of hydrogen is basically simply ये हो जाएगा y upon weight of sample which is 12x plus y into 100। मैं इसमें कोई न्यूमेरिकल एग्जांपल नहीं ले रहा हूँ, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ है। अगर आप कोई भी फॉर्मूला दे रखा है, आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर परसेंटेज कंपोजिशन निकालते हैं। हम लोग बात करेंगे इसके वाइस वर्सा की। वाइस वर्सा का मतलब बेसिकली कि अगर मैं फॉर्मूला दे रखा था, हमने परसेंटेज कंपोजिशन निकाला है। वाइस वर्सा का मतलब ये होता है कि अगर हमें परसेंटेज कंपोजिशन दे रखा है तो क्या मैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकाल सकता हूँ? इसके बारे में बात करते हैं और साथ में डिस्कस करते हैं कि एम्पेयर का फॉर्मूला भी क्या होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एम्पेयर का फॉर्मूला की और फिर देखते हैं इसकी कैलकुलेशंस कैसे करेंगे। तो एम्पेयर का फॉर्मूला के लिए हम लोग लिख सकते हैं this is called a simplest formula. Simplest formula in which the ratio of atoms are in simple ratio. क्या मतलब इसका? एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे हमारे पास कोई कंपाउंड है और अगर हम उसका एम्पेयर का फॉर्मूला निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे? Let's say देखते हैं। तो सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मान लो अपने पास कोई कंपाउंड है सी टू एच सिक्स, है ना, ये इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। तो इसका एम्पेयर का फॉर्मूला वो होगा जिसमें एटम्स का रेशियो सिंपल रेशियो होगा। अभी एटम्स का अगर रेशियो देखें तो ये जाएगा two is to six, two is to six को फर्दर आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं as one is to three. तो इसका एम्पेयर का फॉर्मूला जाएगा आपका सी एच थ्री। ये हम लोग ग्लोबल क्लासेस में भी पढ़ते हैं फ्रॉम टेंथ क्लास, जहाँ पे हम देखते हैं कि सिंपल रेशियो इस तरह से आप निकाल सकते हैं, इस तरह से एम्पेयर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। अगर अपने पास सी टू एच फोर होता तो यहाँ पे टू इस टू फोर का रेशियो होता, एम्पेयर का फॉर्मूला हो जाएगा आपका सी एच टू। अगर हमारे पास सी टू एच टू होता तो एम्पेयर का फॉर्मूला हो जाएगा आपका टू इस टू टू का रेशियो हो जाएगा, मतलब which is one is to one, तो सी एच। अगर हमारे पास बेंजीन होता सी सिक्स एच सिक्स, तो इसके करस्पॉन्डिंग एम्पेयर का फॉर्मूला, यहाँ पे एटम्स का रेशियो सिक्स टू सिक्स है, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करके अगेन सी एच। तो आप देख सकते हैं ये कंपाउंड इवन दो अलग अलग थे बट इनके एम्पेयर का फॉर्मूला सेम आ रहा है। तो ऐसा पॉसिबल है कि दो अलग अलग कंपाउंड के एम्पेयर का फॉर्मूला सेम आ जाए। या फिर जैसे अगर ग्लूकोज की बात करें which is C six H twelve O six, तो यहाँ पर जो एटम्स का रेशियो होगा वो होगा six is to twelve is to six, जिसको अगर आप फर्दर सिंप्लीफाई करें तो जाएगा one is to two is to one और एम्पेयर का फॉर्मूला जाएगा आपका सी एच टू ओ। तो this is called ampere का फॉर्मूला और सिंपलेस्ट फॉर्मूला। ये एम्पेयर का फॉर्मूला था। देखते हैं कि परसेंटेज कंपोजिशन अगर आपको गिवन है तो उसको यूज कर कर एम्पेयर का फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट किया जाता है, एंड उसी से हम लोग ये भी देखेंगे कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कैसे कैलकुलेट करते हैं। आइए इसी में कंटिन्यू करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको दे रखा एक हाइड्रोकार्बन है, और इस हाइड्रोकार्बन के अंदर परसेंटेज ऑफ कार्बन आपको दे रखा है let's say, uh, 80% and percentage of hydrogen आपको दे रखा है 20%। ये परसेंटेज क्या है, बाय मास है बाय मोल्स है? Remember this, if nothing is specified everything is taken as by mass. अगर बाय मोल होगा तो स्पेसिफाई करेगा, फिर यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं कि this is by mass, but अगर ये नहीं भी स्पेसिफाई कर रखा है तो बाय डिफॉल्ट हमें बाय मास इसको लेके चलना है। तो यहाँ पे हमें परसेंटेज कंपोजिशन गिवन है, जो हमने अभी स्टार्टिंग में पहले कैलकुलेट करना सीखा था। हम इसका रिवर्स कैलकुलेशन करना है। परसेंटेज कंपोजिशन हमें गिवन है और हमें बताना है कि किस तरीके से एम्पेयर का फॉर्मूला निकालना है और किस तरीके से मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है। हमसे लेट से पूछा जा रहा है कि find empirical formula and let's say also molecular formula if let's say molecular mass is given as 30। तो इस सवाल को, अ, इस सवाल के थ्रू हम लोग सीखते हैं इस कॉन्सेप्ट को कि किस तरीके से हम लोग एम्पेयर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं अगर हमें परसेंटेज कंपोजिशन गिवन है तो। तो एम्पेयर का फॉर्मूला निकालने के लिए हमें एटम्स का सिंपलेस्ट रेशियो निकालना होगा। सिंपलेस्ट रेशियो कैसे निकालेंगे, देखो मान लेते हैं, इसको नोट के फॉर्म में लिखवा रहा हूं मैं। मान लेते हैं हाइड्रोकार्बन आपका सी एक्स एच वाई है, है ना। अगर एक्स और वाई का सिंपलेस्ट रेशियो हमें मिल जाए तो हम लोग एम्पेयर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। और सिंपलेस्ट रेशियो निकलेगा कैसे, एक्स और वाई का रेशियो में चाहिए। तो मान लेते हैं अगर इसका एक मोल मैं ले लूं तो इसके एक मोल के करस्पॉन्डिंग मोल्स ऑफ कार्बन हो जाएंगे आपके एक्स और मोल्स ऑफ हाइड्रोजन हो जाएंगे आपके वाई। तो हमें एक्स और वाई का रेशियो चाहिए था, तो एक्स और वाई का जो रेशियो होगा, ये रेशियो बेसिकली होगा आपका simply moles of carbon ratio moles of hydrogen. ये अपने लिए की कॉन्सेप्ट होगा। बेसिकली एटम्स का जो मोलर रेशियो होगा या एटम्स का जो सिंपल रेशियो होगा, it will be same as simple ratio of their moles. अगर मुझे एटम्स का रेशियो निकालना है एक्स इज टू वाई, तो वो उनके मोल्स के रेशियो के बराबर होगा। तो अगर मुझे मोल्स ऑफ कार्बन मिल जाए, मोल्स ऑफ हाइड्रोजन मिल जाए, तो उसका अगर मैं सिंपल रेशियो ले लूंगा तो वही रेशियो आपको यहाँ पर एटम्स का भी सिंपल रेशियो दे देगा और हम लोग एम्पेयर का फॉर्मूला कैलकुलेट कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, ध्यान रखना। एम्पेयर का फॉर्मूला निकालने के लिए अगेन रिपीट करता हूँ, एम्पेयर का फॉर्मूला निकालने के लिए हमें एटम्स का रेशियो चाहिए था X is to Y, simplest ratio.
तो अगर मैंने एज्यूम कर लिया कि इसके एक मोल है तो कार्बन के मोल्स रहेंगे एक्स, हाइड्रोजन के मोल्स रहेंगे वाई, एक्स और वाई का रेशियो में निकालना था तो एक्स और वाई का जो रेशियो होगा वो इनके मोल्स के रेशियो के बराबर ही होगा। तो अगर किसी तरीके से हमें मोल्स का रेशियो मिल जाए तो हम लोग यहाँ पर एक्स और वाई का रेशियो भी निकाल सकते हैं। तो इसी कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर कर इस सवाल को देखते हैं। तो जैसे हमें मालूम है गिवन है कि percentage of carbon is 80%, percentage of hydrogen is 20%, this is by mass, and we to determine Ampere का फॉर्मूला। कैसे करेंगे? तो मान लेते हैं कि let's say we have 100 gram compound. मान लेते हैं हमारे पास कंपाउंड जो है 100 ग्राम कंपाउंड है। अगर 100 ग्राम कंपाउंड है तो हम बोल सकते हैं इसके करस्पॉन्डिंग जो कार्बन होगा और हाइड्रोजन होगा इनके करस्पॉन्डिंग में वेट निकाल सकता हूँ या मास निकाल सकता हूँ। तो since it is 80% by mass, तो यहाँ पे कार्बन का जो वेट हो जाएगा वो हो जाएगा 80 ग्राम, और जो हाइड्रोजन का वेट होगा ऑफकोर्स ये हो जाएगा आपका 20 ग्राम। हमें करना क्या है, हमें इनके मोल्स का रेशियो निकालना है। अगर इनके मोल्स का रेशियो मिल, मिल जाए तो फिर हम लोग एक्स और वाई का रेशियो निकाल सकते हैं। तो मोल्स कैसे निकालेंगे? तो वेट ऑलरेडी हमें मिल चुका है, अगर वेट मिल चुका है तो इनके करस्पॉन्डिंग मोल्स भी आप निकाल सकते हैं। कार्बन के मोल्स जाएँगे 80 बाय 12, जिसको सिंप्लीफाई करके हम बोल सकते हैं it will be 20 by 3। और हाइड्रोजन के मोल्स अगर देखें कैसे निकालेंगे, वेट अपॉन ग्राम मोलर मास से। हाइड्रोजन के मोल्स अगर निकालें तो वेट आपका 20, ग्राम मोलर मास आपका 1, तो this is simply 20 by 1, जिसको आप चाहें तो लिख सकते हैं 60 बाय 3। तो यहाँ पे आपके जो मोल्स आ चुके हैं वो 20 बाय 3 और 60 बाय 3 आ चुके हैं। तो अगर सपोज मुझे मोल्स का रेशियो निकालना है तो मोल्स का रेशियो कैसे निकलेगा, तो इसी के नीचे कंटिन्यू करते हैं। तो अगर सपोज मुझे मोल्स का रेशियो निकालना है तो moles of carbon ratio moles of hydrogen is basically 20 by 3 ratio 60 by 3। Of course इसको आप सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं, this is one is to three. और हमें ऑलरेडी मालूम है कि अगर एम्पेयर का फॉर्मूला सी एक्स एच वाई है तो एक्स और वाई का जो रेशियो होगा ये हो जाएगा आपका moles of carbon ratio moles of hydrogen, तो that will simplify to one is to three. मतलब एक्स और वाई का ratio one is to three होगा और एक्स और वाई का रेशियो का वन इज टू थ्री होगा, तो आपका एम्पेयर का फॉर्मूला हो जाएगा आपका C H three. I think so यहाँ तक हमें समझ आ रहा होगा कि किस से हम लोग अप्रोच कर पा रहे हैं। हमें यहाँ पे इन्फॉर्मेशन गिवन था और हमें एम्पेयर का फॉर्मूला निकालना था, तो हमने एज्यूम कर लिया कि let's ampere का फॉर्मूला आपका ये है। तो यहाँ पर हमें एक्स और वाई का सिंपल रेशियो निकालना था। एक्स और वाई का जो सिंपल रेशियो होगा वो मोल्स के रेशियो के बराबर होगा। तो अगर मोल्स का रेशियो मिल जाए तो काम चल जाएगा।
एज्यूम कर लेते हैं कि 100 ग्राम कंपाउंड है तो आपको अगर इनके वेट परसेंटेज दे रखे हैं तो आपको इनके एलिमेंट के वेट मिल जाएँगे, एलिमेंट का मोल्स मिल जाएगा, और अगर मोल्स मिल जाएगा तो मोल्स परसेंटेज मिल जाएगा, सॉरी मोल्स अगर मिल जाएगा तो मोल्स का रेशियो मिल जाएगा, और जो मोल्स का रेशियो होगा वही एटम्स का रेशियो होगा। तो एक्स और वाई का रेशियो अगर वन इस टू थ्री है तो आप बोल सकते हैं कि कार्बन और हाइड्रोजन के जो एटम्स का रेशियो होगा वो भी वन इस टू थ्री होगा। तो एम्पेयर का फॉर्मूला आपका सी एच थ्री है। बट ये आपका एम्पेयर का फॉर्मूला है। हमसे इसमें यह भी पूछा रहा था कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा अगर मोलर मास आपका थर्टी दे रखा है, तो इसकी भी कैलकुलेशन देख लेते हैं। इन this case ampere का फॉर्मूला आपका सी एच थ्री आया है, तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो सकता है? अगर एम्पेयर का फॉर्मूला ये होगा तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हम बोल सकते हैं it will be C N H three N. यहाँ पर एन आपका वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है and so on. As in अगर मैं एन वन रख लूँ तो molecular formula C S three हो जाएगा, एन अगर टू रख लें तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपका सी टू एच सिक्स हो जाएगा, एन अगर आप थ्री रख लें तो सी थ्री एच नाइन हो जाएगा एंड सो ऑन। क्यों? क्योंकि इन सबका जो एम्पेयर का फॉर्मूला होगा वो सी एच थ्री होगा। तो अगर एम्पेयर का फॉर्मूला ऐसा लिख सकते हैं तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हम इस तरह से लिख सकते हैं। यहाँ पर एन आपको कोई इंटीजर या नेचुरल नंबर होगा जो हमें कैलकुलेट करना है, और इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन गिवन होगा। हमें ये दिया जा सकता है कि इस मॉलिक्यूल का एटॉमिसिटी कितना है, इसमें कितने एटम्स हैं, या हमें जैसे सवाल में दे रखा है कि मॉलिक्यूलर मास गिवन है तो मॉलिक्यूलर मास को यूज करके भी हम लोग एम्पेयर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं या मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकाल सकते हैं। कैसे? तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मिल चुका है तो मॉलिक्यूलर मास भी मिल जाएगा। मॉलिक्यूलर मास कितना जाएगा इसका? एक कार्बन का मास ट्वेल्व होता है, एन कार्बन का मास ट्वेल्व एन, एक हाइड्रोजन का मास वन होता है तो थ्री एन का थ्री एन, तो that will simplify to fifteen N. ये आपका मॉलिक्यूलर मास आया और ये आपको गिवन है थर्टी के बराबर। तो यहाँ से हम लोग सिंप्लीफाई करके बोल सकते हैं कि एन आ जाएगा आपका टू, और अगर एन आपका टू आ जाएगा तो हम बोल सकते हैं कि जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, this molecular formula it will be simply given by N, अगर आप टू रख देंगे तो यहाँ पर जाएगा आपका C two S six. That will be the answer of this problem. अगर यहाँ पर मॉलिक्यूलर मास के बजाय हमें एटॉमिसिटी गिवन होता, मान लो कि एटॉमिसिटी हमें गिवन है एट, तो भी हम लोग निकाल सकते थे। एटॉमिसिटी एट होगा तो भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपका सी टू एस सिक्स ही होगा। क्यों? क्योंकि एम्पेयर का फॉर्मूला अगर ये है तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सी एस थ्री होता, सी एस थ्री होता तो एटॉमिसिटी फोर होता। अगर molecular formula, uh, sorry C two S six होता, या तो सी एस थ्री होगा या सी टू एस सिक्स होगा या सी थ्री एच नाइन होगा। अगर सी एस थ्री होता तो एटॉमिसिटी फोर होता, अगर सी टू एस सिक्स होता तो एटॉमिसिटी एट होता, अगर सी थ्री एच नाइन होता तो एटॉमिसिटी आपका ट्वेल्व होता एंड सो ऑन। सिंस आपका यहाँ पर एटॉमिसिटी एट गिवन है तो आप, आप बोल सकते हैं सी टू एस सिक्स। एक इन्फॉर्मेशन बता रहा था कि अगर मैं कोई भी एक इन्फॉर्मेशन दे रखा हो तो इस इन्फॉर्मेशन को यूज करके हम लोग मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कैलकुलेट करते हैं। आइए कुछ और सवाल करते हैं इस कॉन्सेप्ट के ऊपर। स्टार्ट करते हैं अपन एक और सवाल से सिमिलर कॉन्सेप्ट के ऊपर। हमारे पास एक कंपाउंड, इसमें तीन एलिमेंट है, कैल्शियम, कार्बन एंड ऑक्सीजन।
एंड अगेन आपको इन सबका वेट परसेंटेज दे रखा है और आपको इवेंचुअली मोलिकुलर फॉर्मूला निकालना है। तो करने का तरीका वही होगा। अगर हम एज्यूम कर लें कि यहाँ पर फॉर्मूला आपका एम्पेयर का फॉर्मूला लेट से आपका C A X C Y O Z है तो मुझे करना क्या होगा? एक्स बाई जेड का सिंपल रेशियो निकालना होगा। और सिंपल रेशियो निकालने के बाद जो रेशियो सिंपल ये सिंपल रेशियो निकलेगा कैसे? सॉरी हमें सिंपल रेशियो निकालना होगा और सिंपल रेशियो आपके मोल्स के रेशियो के बराबर होगा। तो अगर मुझे कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन के मोल्स मिल जाए तो उनका रेशियो आपको सिंपल रेशियो दे देगा एटम्स का भी। तो पहला टारगेट होगा हमें इनके मोल्स निकालने और इसके लिए इन्फॉर्मेशन गिवन है परसेंटेज बाय मास। अगेन मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि लेट्स अपने पास 100 ग्राम कंपाउंड है। अगर 100 ग्राम कंपाउंड होगा तो इनके करस्पॉन्डिंग वेट आप निकाल सकते हैं। कैल्शियम का वेट कितना हो जाएगा? अगर 100 ग्राम कंपाउंड है उसका परसेंटेज बाय मास 40 है तो इसका वेट 40 ग्राम्स हो जाएगा। कार्बन का वेट ऑफ कोर्स 12 ग्राम हो जाएगा। ऑक्सीजन का वेट ऑफ कोर्स 48 ग्राम हो जाएगा। अगर मुझे इनके वेट मिल चुके हैं तो मुझे इनके मोल्स मिल जाएँगे। कैल्शियम का ग्राम मोल मास 40 होता है तो इसके मोल्स हो जाएँगे 1। कार्बन का ग्राम मोल मास 12 होता है तो इसके मोल्स हो जाएँगे 1। ऑक्सीजन का ग्राम मोल मास 16 होता है तो इसके मोल्स हो जाएँगे 3। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मोल्स का ratio one is to one is to three हो जाएगा। और अगर मोल्स का ratio one is to one is to three है तो डायरेक्टली हम बोल सकते हैं कि जो एटम्स का रेशियो होगा which is X is to Y is to Z which is same as mole का रेशियो, ये भी जाएगा आपका one is to one is to three. It means आपका जो एम्पेयर का फॉर्मूला होगा, दिस एम्पेयर का formula will be C A C O three. Commonly इसको हम कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं। देख लेते हैं कि क्या मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी यही होगा। कैल्शियम कार्बोनेट जैसे तो हमें मालूम है यही होगा, पर फिर भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि एम्पेयर का फॉर्मूला अगर ये है तो यहाँ पे एटम्स कितने हैं ओवरऑल, एक अगर मान लो इसी एम्पेयर का फॉर्मूला में देखें तो एटम्स कितने हैं, one, one and three, five. Molecular formula क्या हो सकता है, या तो ये होगा या फिर C A two C two O six होता या C A three C three O nine होता एंड सो ऑन। हमें इस केस में गिवन है कि आपका जो एटॉमिसिटी ऑफ मॉलिक्यूल है वो भी 5 है, मतलब एक मॉलिक्यूल के अंदर 5 एटम ही होने चाहिए। तो क्या ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा? अगर होता तो इसमें 5 एटम होने चाहिए थे, सिंस इसके अंदर 5 ही एटम है इसका मतलब यही आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी होगा। अगर एटॉमिसिटी 10 होता तो यहाँ पे फॉर्मूला हो जाता C A two C two O six, but since, uh, atomicity 5 है तो ऑफकोर्स यही आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी होगा। तो ये एम्पेयर का फॉर्मूला भी है और यही आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी है। आइए कुछ और सवाल करते हैं इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर। इस सवाल के अंदर हमारे पास एक सैंपल ऑफ कंपाउंड है जिसके अंदर 3 एलिमेंट्स हैं, जिंक, क्रोमियम एंड ऑक्सीजन। और आपको दे रखा है कि जो सैंपल हमने ले रखा है उस सैंपल को जब एनालाइज किया गया तो पाया गया कि इसके अंदर जिंक के जो एटम्स हैं, अ, जिंक का जो अमाउंट है वो आपको दे रखा है 0.1 ग्राम एटम, क्रोमियम का अमाउंट आपको दे रखा है N A by ten atoms और ऑक्सीजन का अमाउंट दे रखा है आपको six point five, uh, six point four gram. और आपको बताना है कि एम्पेयर का फॉर्मूला क्या होगा।
तो अगेन एम्पेयर का फॉर्मूला के लिए हमें क्या करना है, एटम्स का सिंपल रेशियो चाहिए जो कि उनके मोल्स के रेशियो के बराबर होगा। तो बेसिकली मुझे इन तीनों के मोल्स चाहिए। अगर आप मोल्स कैलकुलेट करना चाहें तो इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। ग्राम एटम जैसा अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये मोल्स ही होते हैं, तो डायरेक्टली बोल सकते हैं कि अगर ये पॉइंट वन ग्राम एटम है तो बेसिकली इसके मोल्स डायरेक्टली बोल सकते हैं पॉइंट वन। क्रोमियम की बात करें, एटम्स आपको देखा है N A by ten, number of atoms को अगर आप एन ए से डिवाइड करेंगे तो आपको मोल्स मिल जाएँगे। तो N A by ten upon N A, again moles आएँगे आपके पास पॉइंट वन। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। Total number of particles upon N A कर कर आपको नंबर ऑफ एटम्स मिल जाएगा। ऑक्सीजन की बात करें अगर अपन, वेट आपको दे रखा है सिक्स पॉइंट फोर ग्राम, मोल्स कैसे निकाल सकते हैं, तो वेट अपॉन ग्राम मोलर मास जो कि ऑक्सीजन का होता है इस केस में सिक्सटीन, तो that will simplify to zero point four. तो मोल्स जो है रेस्पेक्टिव एलिमेंट्स के वो point one, point one and point four है। तो ऑफकोर्स आपका जो मोल्स का रेशियो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका one is to one is to four, और अगर मोल्स का ratio one is to one is to four है तो हम बोल सकते हैं कि आपका जो एम्पेयर का फॉर्मूला है वो भी हो जाएगा one is to one is to four के रेशियो में, तो आपका एम्पेयर का फॉर्मूला हो जाएगा आपका Z N C R O four. That will be the answer to this problem. In this illustration we have been given a 16 gram sample of oxide of sulfur which contains 6.4 gram oxygen. तो मेरे पास एक सैंपल है सल्फर के ऑक्साइड का जिसका वेट दे रखा है आपको 16 ग्राम और उसमें आपको दे रखा है कि 6.4 ग्राम ऑक्सीजन है। आपको बताना है कि एम्पेयर का फॉर्मूला क्या होगा। अगेन लॉजिक वही है, कॉन्सेप्ट वही है, सिर्फ डिफरेंट वे में इसको फॉर्मुलेट कर रखा है डिफरेंट वर्डिंग से। तो आप एक बार ट्राई कर सकते हैं और फिर देख सकते हैं कि इसका आंसर आ रहा है ही नहीं आ रहा है। तो लेट्स से सॉल्व करते हैं इसको हम लोग। तो we have a sample of 16 gram sample of oxide of sulphur. तो सीधी सी बात है, हम बोल सकते हैं कि अगर ऑक्साइड का ओवरऑल वेट 16 ग्राम है तो इसमें जो सल्फर है इसका वेट दे रखा है आपको, या इसमें जो ऑक्सीजन है इसका वेट दे रखा है आपको 6.4 ग्राम। तो डेफिनेटली जो आपका सल्फर होगा उसका वेट हो जाएगा 16 minus six point four, that will simplify to 9.6 gram. और अगर मुझे वेट मिल चुका है तो इनके करस्पॉन्डिंग मोल्स भी निकाल सकते हैं अपन। तो यहाँ पर अगर सल्फर के मोल्स हम लोग निकालना चाहें तो सल्फर के मोल्स आएँगे 9.6 अपॉन 32, that will simplify to 0.3। और ऑक्सीजन के मोल्स अगर मैं निकालना चाहूँ यहाँ पर तो That will simplify to 6.4 upon 16, तो that will simplify to 0.4। तो यहाँ पे अपन बोल सकते हैं कि जो मोल्स का रेशियो होगा वो हो जाएगा आपका point three to point four. तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ पॉइंट थ्री पॉइंट फोर, या जो मोल्स का सिंपल रेशियो अगर हो जाएगा तो हो जाएगा थ्री टू फोर। तो ratio of moles of sulphur, ratio of moles of oxygen, this is simply three to four. और अगर मोल्स का रेशियो थ्री टू फोर होगा तो हम बोल सकते हैं कि आपका जो एम्पियर का फॉर्मूला होगा वो इस केस में हो जाएगा S three O four. That will be the answer of this problem. एक और कॉन्सेप्ट है मिनिमम मोलर मास। बेसिकली इसको एक न्यूमेरिकल के थ्रू एनालाइज करते हैं हम लोग। We need to determine minimum molar mass of a compound having percentage of sulfur by mass, uh, 8%. मतलब बेसिकली परसेंट ऑफ सल्फर 8% है बाय मास। और हमें बताना है कि इस कंपाउंड का मिनिमम मोलर मास कितना होगा। तो मिनिमम मोलर मास की कंडीशन क्या होगी? बेसिकली ये कंपाउंड एक ऐसा कंपाउंड होगा जिसके अंदर सल्फर के कुछ एटम्स होंगे, हाइड्रोजन के कुछ एटम्स होंगे, ऑक्सीजन के कुछ एटम्स होंगे। हाइड्रोजन एक्स है, ऑक्सीजन वाई है, नाइट्रोजन जेड है, लेट्स से, राइट। और इसमें सल्फर भी होगा डेफिनेटली, क्योंकि सल्फर तो है ही सही। अब अगर आप देखें सल्फर का अगर एक एटम होगा तो मास कुछ तो होगा। अगर मैं सल्फर के एटम बढ़ाते जाऊँगा तो मास बढ़ता जाएगा। सल्फर के जितने ज्यादा एटम बढ़ते जाएँगे मोलर मास उतना बढ़ता जाएगा। तो अगर मोलर मास को मिनिमाइज करना है तो मिनिमाइज करने की कंडीशन ये होगी कि सल्फर का कम से कम एक ही एटम हो, इनफैक्ट एक ही एटम हो। अगर एक ही एटम होगा तो मिनिमम मास, अ, मोलर मास आपका मिनिमम होगा। अगर एटम एक से ज्यादा होंगे तो मोलर मास आपका बढ़ता जाएगा। तो ये कंडीशन ये होगी कि मॉलिक्यूल के अंदर सल्फर का एक ही एटम हो। और अगर सल्फर का एक ही एटम होगा तो यहाँ पर मैं परसेंटेज ऑफ सल्फर भी निकाल सकता हूँ। मान लेते हैं कि इसका अगर एक मोल ले लें अपन तो एक मोल के करस्पॉन्डिंग जो वेट होगा वो ग्राम मोलर मास के बराबर आएगा, और इसके करस्पॉन्डिंग जो मोल्स ऑफ सल्फर होंगे वो भी 1 आएँगे। तो आपका जो वेट ऑफ सल्फर होगा ये आएगा 32 ग्राम, राइट। तो परसेंटेज ऑफ सल्फर अगर कैलकुलेट करना चाहें तो परसेंटेज ऑफ सल्फर हो जाएगा आपका weight of sulphur upon weight of compound which is gram molar mass into 100। यहाँ पे sir, uh, percentage of sulphur already specified, specified है आपको इस 8%। वेट ऑफ सल्फर हो जाएगा आपका यहाँ पर 32 upon gram molar mass into 100। इसको अगर थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो ऐसा आप बोल सकते हैं कि आपको जो ग्राम मोलर मास होगा वो जाएगा आपका 400 and that will be the answer.
तो इसी के हम लोग इस तरह के सवालों को कर सकते हैं। हालाँकि इसको थोड़ा ओरली भी करा जा सकता था। आप ऐसे भी सोच सकते थे, यहाँ तक तो सोचना है कि भाई अगर मोलर मास को मिनिमाइज करना है तो एक ही एटम होगा सल्फर का। उसके बाद आप ऐसा सोच सकते हैं कि अगर मान लेते हैं कि ये जो कंपाउंड है इसका अगर वेट या मॉलिक्यूलर मास 100 एमयू होता, तो अगर इसका वेट 100 एमयू होता तो सल्फर का वेट कितना होता, 8 एमयू, राइट। अगर 100 एमयू होता तो सल्फर का वेट 8 एमयू होता क्योंकि परसेंटेज 8 है। बट सल्फर का एक कम से कम एक एटम अगर है तो उसका मास कितना होगा, 32 एमयू। तो 32 एमयू के करस्पॉन्डिंग कंपाउंड का मास कितना होना चाहिए, तो अगर 8 एमयू सल्फर है तो उसके करस्पॉन्डिंग कंपाउंड का मास 100 एमयू है। तो अगर 32 एमयू रखेंगे तो इसके करस्पॉन्डिंग चार गुना हो जाएगा which is 400 MU। तो बोल सकते हैं कि मोलिकुलर मास आपका 400 एमयू होगा और अगर ग्राम मोलर मास करेंगे तो आपका 400 ग्राम पर मोल हो जाएगा। तो इससे कैसे आप मिनिमम मोलर मास कैलकुलेट कर सकते हैं, डायरेक्टली भी कर सकते थे। सिमिलर प्रोफाइल को एक बार सवाल करते हैं अपन। In this case we need to determine molar mass of a compound if the percentage of carbon is 6% and the atomicity of carbon atom is 4. आपको यहाँ पे एक ऐसे कंपाउंड का मोलर मास डिटरमाइन करना है। फिर मिनिमम मोलर मास की बात नहीं हो रही है, मोलर मास की बात हो रही है, जिसमें परसेंटेज ऑफ कार्बन आपको 6% दे रखा है और atomicity of carbon atom is 4। Atomicity of carbon atom is 4 मतलब बेसिकली जो मॉलिक्यूल होगा इसमें कार्बन के 4 एटम होंगे। तो ये जो फॉर्मूला होगा मॉलिक्यूल का, इसके अंदर कार्बन के 4 एटम होंगे। अगेन हाइड्रोजन एक्स हो सकता है, ऑक्सीजन वाई हो सकता है, इससे हमें फर्क नहीं पड़ता है। तो इतना बोल सकते हैं कि कार्बन के जो एटम्स होंगे वो 4 होंगे पर मॉलिक्यूल। तो अगेन अगर सपोज इसका मैं 1 मोल ले लेता हूँ तो इस 1 मोल के करस्पॉन्डिंग जो वेट आएगा वो आएगा ग्राम मोलर मास, और इसके एक मोल में अगर मोल्स ऑफ कार्बन की बात करें तो वो जाएँगे 4, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो वेट ऑफ कार्बन आएगा ये आएगा आपका, अ, 12 into four, that will simplify to 48, right. तो आपको यहाँ पर वेट ऑफ कार्बन मिल चुका है, आपको यहाँ पर वेट ऑफ कंपाउंड हो जाएगा ग्राम मोलर मास के बराबर। तो यहाँ से परसेंटेज ऑफ कार्बन भी निकाल सकते हैं। तो percentage of carbon will be simply weight of carbon upon weight of compound which is gram molar mass into 100। This is a weight of sample. 1 mole लेके चल रहे थे तो जो आपका वेट होगा वो ग्राम मोलर मास के बराबर ही होगा। तो अगर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें तो this is 6, this is 48 upon gram molar mass into 100, तो सिंप्लीफाई हो जाएगा 8 टाइम्स, ये 8 हो जाएगा और ग्राम मोलर मास हो जाएगा आपका 800 ग्राम पर मोल। तो इसका जो ग्राम मोलर मास है वो 800 ग्राम पर मोल हो जाएगा। और अगर मोलिकुलर मास की बात करें तो it will be, uh, 800 AMU। तो इसी के इस तरह के सवाल हम लोग डील कर सकते हैं। तो एक छोटे से कॉन्सेप्ट के बारे में बात करते हैं, this is called relative density, और इसको अब्रीविएट कर रहे हैं अपन आरडी जैसे। तो यहाँ पे अपन बोल सकते हैं कि रिलेटिव डेंसिटी होता क्या है। तो relative density is defined as density, density का एक जनरल सिंबल हम लोग यूज करेंगे रो, राइट, ये एक सिंबल होता है इसका। तो density of one substance relative to another substance. एक सब्सटेंस का density relative to another substance, this is called relative density. For example, relative density of A with respect to B अगर पूछा जाए तो A का relative density with respect to अगर B पूछा जाएगा तो अपन A का डेंसिटी कंपेयर करना चाहते हैं B के साथ, तो ये जो रिलेटिव डेंसिटी होगा इसको हम लोग लिख सकते हैं डेंसिटी ऑफ A, density का जो सिंबल होगा वो ये होगा रो, तो rho A upon rho B, this is called relative density. तो relative density of one compound A with respect to another compound B will be nothing but their densities का ratio. तो density of A upon density of B, of course इन दोनों का यूनिट सेम होना चाहिए। अगर ये ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है तो ये भी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में होना चाहिए। यहाँ से आप ये भी देख सकते हैं कि जो रिलेटिव डेंसिटी होगा ये एक डायमेंशनलेस टर्म है, मतलब इसका खुद का कोई डायमेंशन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सेम फिजिकल क्वांटिटीज का अगर रेशियो आप ले रहे हैं, डेंसिटीज का रेशियो लेंगे तो ऑफकोर्स ये जो टर्म होगा ये डायमेंशन लेस होगा। यहाँ पर अगर हम बात करना चाहें स्पेसिफिकली फॉर गैसेस, तो फॉर गैसेस हम बोल सकते हैं जैसे relative density of gas A with respect to gas B, अगर इसको मैं डिफाइन करना चाहूं तो डेफिनेशन ऐसे ही होगा, which is nothing but density of gas A upon density of gas B, right? तो डेंसिटीज के रेशियो से अपन रिलेटिव डेंसिटी निकाल सकते हैं। और अगर मान लो कंडीशंस ऐसी है कि दोनों गैसेस के करस्पॉन्डिंग टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, मान लो गैस ए और गैस बी दोनों का टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, तो हम ये प्रूव कर सकते हैं कि ये रिलेटिव डेंसिटी जो होगा ये आपका मोलर मास के रेशियो के बराबर होगा। तो rho A upon rho B can be written as molar mass of gas A upon molar mass of gas B. पर ये लिख सकते हैं कब, अगर टेम्परेचर प्रेशर सेम हो। यहाँ पे एम ए आपका क्या लाएगा, ग्राम मोलर मास या मोलर मास ऑफ ए, और एम बी कहलाएगा आपका मोलर मास ऑफ बी। अगर ये जानना है कि आया कहाँ से, तो ये हम लोग पीवी इक्वल्स टू एनआरटी से डिराइव कर सकते हैं। डेरिवेशन इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, पर आप चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ से हम बोल सकते हैं कि पीवी इक्वल्स टू एनआरटी होता है। तो यहाँ पे मैं प्रेशर वॉल्यूम वो उसको लिख सकता हूँ weight upon gram molar mass into R T. तो यहाँ से बोल सकते हैं कि जो वेट बाय वॉल्यूम होगा ये हो जाएगा आपका P M by R T, और वेट बाय वॉल्यूम यही होता है आपका डेंसिटी।
तो गैसेस के लिए अगर डेंसिटी की बात करें तो density of gas A will be P M A upon R T. Similarly density of gas B अगर देखें तो ये जाएगा आपका P M B upon R T, right. अब अगर सपोज मैं यहाँ पे रिलेटिव डेंसिटी की बात करूँगा तो रिलेटिव डेंसिटी हो जाएगा आपका density of gas A upon density of gas B. और अगर प्रेशर टेम्परेचर सेम है तो प्रेशर टेम्परेचर अगर सेम होगा तो ये सब कैंसिल आउट हो जाएगा और यही रेशियो आपका मोलर मास के रेशियो के बराबर आ जाएगा। तो जब गैसेस की बात की जाती है रिलेटिव डेंसिटी की तो वो रेशियो मोलर मास के रेशियो के बराबर ही होगा। आइए एक दो सवाल करते हैं इसके ऊपर। तो देखिए इस सवाल के अंदर we need to determine relative density of SO2 gas with respect to methane gas. SO2 gas का relative density with respect to methane gas. Assume करेंगे कि कंडीशन सेम है, अगर स्पेसिफाई नहीं कर रखा है तो एज्यूम करेंगे कि दोनों का प्रेशर टेम्परेचर सेम है। तो अपन डायरेक्टली बोल सकते हैं कि relative density of SO2 gas with respect to, uh, methane gas can be directly written as relative density जो होगा वो डेंसिटीज का रेशियो होगा और वही डेंसिटी का रेशियो मोलर मास के रेशियो के बराबर होगा। तो इसको अपन लिख सकते हैं molar mass of SO2 gas upon molar mass of methane gas. तो SO2 का मोलर मास आप देखेंगे ये हो जाएगा 64 और ये हो जाएगा आपका 16। तो हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि यहाँ पर रिलेटिव डेंसिटी आपका 4 होगा। ध्यान रखना ये रिलेटिव डेंसिटी आपका डायमेंशनलेस होता है, तो अगर कोई पूछे कि इसका डेंसिटी इसके रेस्पेक्ट में क्या होगा तो डायरेक्टली मोलर मास का रेशियो लेकर आप कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी से रिलेटेड एक और टर्म होता है जो हमें पढ़ना होता है, this is called vapour density. एक बहुत ही कॉमन सा टर्म है, शायद आप लोगों ने सुना भी होगा पहले, वेपर डेंसिटी। अगर अपन इसको डिफाइन करना चाहें वेपर डेंसिटी को तो this is nothing but relative density of gas with respect to hydrogen gas. तो vapour density is nothing but relative density, ये रिलेटिव डेंसिटी ही होता है, पर यहाँ पे जो दूसरी गैस है जिसके रेस्पेक्ट में आप गैस डेंसिटी मेजर करना चाहते हैं या कंपेयर करना चाहते हैं वो गैस होगा हाइड्रोजन गैस। तो relative density of gas with respect to hydrogen gas, this is called vapour density. तो इसका मतलब होगा क्या, जैसे अगर सपोज मैं बात करना चाहता हूँ vapour density of gas A, तो vapour density of gas A is nothing but relative density of gas A with respect to hydrogen gas. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, रिलेटिव डेंसिटी को हम लिख सकते हैं रेशियो ऑफ मोलर मास। तो ये हो जाएगा आपका, अ, molar mass of gas A upon molar mass of hydrogen gas, right, clear है। तो वेपर डेंसिटी क्या होता है, relative density with respect to hydrogen gas. तो gas, uh, density of gas A upon density of gas, uh, hydrogen gas, और डेंसिटीज का जो रेशियो होता है वो मोलर मासेस के बराबर ही हो जाएगा। अब molar mass of hydrogen gas basically होता कितना है, this is nothing but 2। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि एम ए बाय 2। तो यहाँ से जो फाइनल रिलेशन आ रहा है वही आ रहा है कि वेपर डेंसिटी जो होगा this is nothing but Vapour density of gas A, this is nothing but molar mass of gas A upon 2। तो ये बहुत ही कॉमन सा एक रिलेशन है जो हमें ध्यान रखना है। अगर हमें मोलर मास पता है तो 2 से डिवाइड करके हम लोग वेपर डेंसिटी निकाल सकते हैं, एंड वाइस वर्सा। अगर वेपर डेंसिटी पता है तो 2 से मल्टीप्लाई कर कर मोलर मास निकाल सकते हैं। पर डेफिनेशन ध्यान होना चाहिए कि होता क्या है, रिलेटिव डेंसिटी होता है। तो relative density of gas with respect to hydrogen gas, of course ये भी एक डायमेंशनलेस टर्म होगा, इसका खुद का कोई डायमेंशन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये रिलेटिव डेंसिटी है। तो ध्यान रखना वेपर डेंसिटी और मोलर मास को आप इस तरीके से रिलेट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स बात करते हैं आगे अपन स्टोइकियोमेट्री का। It's a very important concept. Stoichiometry को अगर सीधे सीधे तौर पे बोला जाए तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं interpretation of balance chemical reaction. एक बैलेंस केमिकल रिएक्शन की हम लोग बात करेंगे और देखेंगे कि उससे हम लोग क्या-क्या डाटा इंटरप्रेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि बैलेंस केमिकल रिएक्शन होता क्या है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें मीथेन गैस का, और अगर इसका कंबशन कराएँ, कंबशन का मतलब क्या होता है, जिसमें आप फ्यूल को एक्सेस O2 gas के साथ ट्रीट करते हैं। तो आपके पास मीथेन है और इसका मैं कंबशन करा रहा हूँ O2 gas का, O2 gas के साथ। किसी भी हाइड्रोकार्बन का जब कंबशन होता है तो प्रोडक्ट बनता है आपका CO2 gas और साथ में आपको H2O मिलता है। H2O का फिजिकल स्टेट लिक्विड होगा या गैस होगा, इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि किस टेम्परेचर पे आप रिएक्शन करवा रहे हैं। बाय डिफॉल्ट हम लोग रूम टेम्परेचर पे रिएक्शन करवा रहे होते हैं 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो वाटर ही बनेगा आपका, मतलब H2 आपका लिक्विड स्टेट में होगा। बट अगर सपोज आपको ये दे रखा हो कि हाँ ये रिएक्शन करवाया जा रहा है 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे या 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर, जहां पर हमें मालूम है कि H2O vapour form में होगा, तो फिर वहां पे हमें गैस लिखना होगा या वेपर लिखना होगा। अगर कुछ भी स्पेसिफाई नहीं कर रखा है तो बाय डिफॉल्ट हम लोग इसको लिक्विड मानेंगे। तो एक सिंपल सा रिएक्शन है, मीथेन O2 के साथ कंबाइन कर कर CO2 और H2 दे रहा है। कुछ सिंपल बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं वापस रिवाइज कर रहा हूँ, आपको मालूम होगा आपने अर्ली स्टैंडर्ड्स में पढ़ा है कि ऑफकोर्स मीथेन और O2 यहाँ पर कहलाएंगे आपके रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स, CO2 और H2 कहलाएंगे आपके प्रोडक्ट मॉलिक्यूल्स, राइट। तो this is called a chemical reaction. Now हम बात करें बैलेंस केमिकल रिएक्शन का, तो balance chemical reaction is one in which we have same number of atoms on LHS and same number of atoms on RHS for a given element. किसी भी एलिमेंट के जितने एटम LHS में होंगे उतने ही एटम RHS में होने चाहिए। अगर ऐसा है तो रिएक्शन बैलेंस होगा। मतलब अगर यहाँ पे कार्बन के 10 एटम है तो यहाँ पे भी कार्बन के 10 एटम होने चाहिए, ऑक्सीजन के अगर 15 एटम है तो ऑक्सीजन के 15 एटम होने चाहिए, एंड सो ऑन। अगर उसको हम लोग मैनेज कर सकें, अगर ऐसा रिएक्शन लेकर आएंगे तो इसको हम बोलेंगे बैलेंस केमिकल रिएक्शन। तो क्या ये रिएक्शन बैलेंस है? जैसे अगर देखा जाए LHS में कार्बन का एक एटम है, यहाँ पर LHS में कार्बन का एक एटम है, ऑफकोर्स बैलेंस है। हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में अगर देखा जाए, हाइड्रोजन यहाँ पे 4 है, यहाँ पे हाइड्रोजन 2 है, तो ऑफकोर्स ये बैलेंस नहीं है। तो बैलेंस करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एक कोफिशिएंट लगा सकते हैं 2। इस कोफिशिएंट को हम लोग बोलते हैं stoichiometric coefficient. This is called stoichiometric coefficient.
तो ये टू लगाते ही हम लोग बोल सकते हैं कि हाइड्रोजन भी बैलेंस हो जाएगा। यहाँ पे हाइड्रोजन फोर है, वहाँ पे हाइड्रोजन फोर जाएँगे। ऑक्सीजन अगर देखें यहाँ पे अपने पास टू है, यहाँ पे ऑक्सीजन अपने पास टू एंड टू फोर है और यहाँ पे टू है, तो यहाँ पर भी हमने एक कोएफिशिएंट लगाना पड़ेगा टू। ऐसा करने के बाद हम देख सकते हैं कि आपका रिएक्शन बैलेंस हो चुका है। बैलेंस क्यों? क्योंकि जितने एटम आपके एलएचएस में किसी भी एलिमेंट के, उतने ही एटम आपको आरएचएस में मिलेंगे किसी भी एलिमेंट के। तो ये कहलाता है एक बैलेंस केमिकल रिएक्शन और इसी का जो इंटरप्रिटेशन होता है इसी को हम बोलते हैं स्टोइकियोमेट्री। इसको हम लोग एक ही तरीके से इंटरप्रेट करेंगे और वो होगा in terms of moles. Moles में इंटरप्रेट कर सकते हैं या फिर मॉलिक्यूल के टर्म्स में इंटरप्रेट कर सकते हैं, जो कि सबसे आसान तरीका होता है इंटरप्रेट करने का। मतलब क्या ये बताता है हमें, ये रिएक्शन हमें क्या इन्फॉर्मेशन देता है। ऑफकोर्स हमें ये मालूम पड़ता है कि ये रिएक्टेंट होंगे, ये प्रोडक्ट होंगे, पर एक बैलेंस केमिकल रिएक्शन हमें ये भी बताता है कि ये रिएक्टेंट किस रेशियो में, किस मोलर रेशियो में आपस में कंबाइन करते हैं और किस मोलर रेशियो में ये प्रोडक्ट बनाते हैं। अगर सिंपल शब्दों में बोला जाए तो इसी केमिकल रिएक्शन को इंटरप्रेट करें तो इंटरप्रेट करके हम लोग लिख सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि इसका एक मॉलिक्यूल इसके दो मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट करेगा और जब ऐसा होगा तो इसका एक मॉलिक्यूल और इसके दो मॉलिक्यूल बनेंगे। मैं रिपीट कर रहा हूँ, इसका वन मॉलिक्यूल इसके टू मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट करेगा केमिकली और जब ऐसा होगा तो इसका वन और इसके टू मॉलिक्यूल्स बनेंगे। जो इंटरप्रिटेशन मैं मॉलिक्यूल्स के टर्म्स में करता हूँ वो इंटरप्रिटेशन मैं मोल्स के टर्म्स में कर सकता हूँ। क्यों, कैसे? अगर इसका वन मॉलिक्यूल इसके टू मॉलिक्यूल के साथ कंबाइन करेगा तो इसके Na molecule इसके टू Na molecule के साथ कंबाइन करेंगे। Na molecule का मतलब होता है one mole, two Na molecule का मतलब होता है टू मोल। इसका मतलब इसका वन मोल इसके टू मोल के साथ कंबाइन करेगा एंड सो ऑन। इसी तरीके से बोल सकते हैं जब ऐसा होगा तो इसका वन मोल और इसके टू मोल्स बनेंगे। तो डायरेक्टली अगर इसको वर्ड्स में लिखना है तो हम बोल सकते हैं कि from this chemical reaction we can say one mole CH4 gas combines or we can say reacts with 2 mole O2 gas to give 1 mole by 1। क्योंकि अगर कोएफिशिएंट नहीं लगा रखा है तो कोएफिशिएंट बाय डिफॉल्ट 1 है, अगर कुछ नहीं लग रखा है इसका मतलब कोएफिशिएंट आपका 1 है। To give 1 mole CO2 gas and of course 2 moles H2 gas, H2 liquid, sorry. So this is the interpretation of this balanced chemical reaction. We, we can say 1 mole of this compound will react with 2 moles of this compound, and whenever that happens, 1 mole of CO2 and 2 moles of H2 will form. अगर ये इंटरप्रिटेशन हमें बात समझ में आती है तो पूरा स्टोइकियोमेट्री हमें क्लियर हो जाएगा क्योंकि इतना ही इसके अंदर होता है। आप जितने भी सवाल ले लें, किसी भी तरह का सवाल आ जाए, हम लोग इसी तरीके से सवाल करेंगे, इसी तरीके से इंटरप्रेट करेंगे और यूनिटरी मेथड लगाते हुए हम लोग सारे सवाल सॉल्व कर सकते हैं। यूनिटरी मेथड मतलब अगर हमें मालूम है कि इसका वन मोल इसके टू मोल के साथ रिएक्ट करता है तो ऑफकोर्स अगर इसके टू मोल्स होंगे तो इसके टू मोल्स इसके फोर मोल के साथ रिएक्ट करेंगे, इसके थ्री मोल इसके सिक्स मोल्स के साथ रिएक्ट करेंगे। इस तरह से इंटरप्रेट करते हुए हम लोग स्टोइकियोमेट्री के सारे सवाल कर सकते हैं। आइए कुछ एग्जांपल देखते हैं। In this problem basically we need to determine moles of KCl and volume of O2 gas produced at 0 degree centigrade and 1 atm conditions from decomposition of 10 mole KClO3. KClO3 is called potassium chlorate. तो स्टार्ट करते हैं अपन। सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए, ये पता होना चाहिए कि हो क्या रहा है। तो डिकम्पोज मतलब टूटना होता है। तो KClO3 potassium chlorate एक कंपाउंड है जो कि टूटेगा और ये टूट कर आपको क्या जनरेट कर रहा है, आपको देगा KCl और आपको देगा O2 gas. तो ये हमारा बेसिकली एक रिएक्शन है। तो हमारा पहला स्टेप होगा वो होगा इसको बैलेंस करना, है ना। किसी भी रिएक्शन को सबसे पहले हम क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे। बैलेंस करने के लिए हमें नंबर ऑफ एटम्स देखना होता है। तो पोटेशियम ऑलरेडी बैलेंस है, क्लोरीन ऑलरेडी बैलेंस है, ऑक्सीजन अगर देखें तो यहाँ पे थ्री है, ऑक्सीजन अगर यहाँ पे देखें तो टू है। तो क्या कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर थ्री बना सकते हैं। इसको थ्री बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे सिंपली कर सकते हैं थ्री बाय टू। तो जो इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट हो जाएगा वो थ्री बाय टू होगा। क्या स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट इससे फ्रैक्शन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोग बोलेंगे कि यहाँ पे थ्री लिख लेते और यहाँ पे टू टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इससे फर्क नहीं पड़ता है। अगर यहाँ पे टू टू और थ्री लिखेंगे तो भी वन एंड सेम थिंग है। अगर यहाँ पे मैं फोर फोर सिक्स लिखूँ तो भी एक ही बात होगी, और मैं इस तरह से अगर लिख रहा हूँ तो भी एक ही बात होगी, क्योंकि हर केस के अंदर रिएक्शन आपका बैलेंस है। तो बैलेंस का मतलब ये होता है कि आपके जितने एटम्स इधर हैं उतने एटम्स उधर होने चाहिए। पोटेशियम क्लोरीन के एटम्स सेम है, ऑक्सीजन के एटम यहाँ पे थ्री है, ऑक्सीजन के एटम यहाँ पे भी आप देख सकते हैं थ्री है। तो ये था आपका बैलेंस केमिकल रिएक्शन। अब इसका इंटरप्रिटेशन करते हैं, इसको हम लोग यूनिटरी मेथड से करेंगे। इंटरप्रिटेशन क्या होगा, हम बोल सकते हैं कि इसका कोफिशिएंट वन है, वन है, इसका कोफिशिएंट थ्री बाई टू है। तो मैं बोल सकता हूं कि अगर इसका एक मोल कंज्यूम हो रहा है, तो अगर इसका एक मोल, ध्यान रखना रिएक्टेंट के लिए मोल कंज्यूम होगा, अगर इसका एक मोल कंज्यूम होगा तो इसका एक मोल फॉर्म होगा और इसका three by two moles form होगा। जो इंटरप्रिटेशन मैंने वर्ड्स में लिखा था उसी को मैं यहाँ पे इस तरह से लिख रहा हूँ कि अगर इसका वन मोल कंज्यूम होता है तो इसका वन मोल फॉर्म होता है और इसके three by two moles form होते हैं। रिएक्टेंट कंज्यूम होगा, प्रोडक्ट फॉर्म होगा। तो अगर इसके वन मोल के करस्पॉन्डिंग ऐसा होगा, हमारे पास कितने मोल्स हैं KClO3 के, दस मोल। तो अगर इसके टेन मोल कंज्यूम होंगे तो इसके टेन मोल के कंजम्पशन से, अब यूनिटरी मेथड वन के थ्रू वन है तो टेन मोल के करस्पॉन्डिंग आपके यहाँ पे टेन मोल्स फॉर्म होंगे, और यहाँ पर इंटू टेन अगर करेंगे तो यहाँ पे फिफ्टीन मोल्स इसके फॉर्म होंगे। ये टेन मोल्स क्या है, ये टेन मोल्स है फॉर्म। तो आपसे पूछा रहा था तो ये टेन मोल्स फॉर्म होंगे किसके, KCl के। ये फिफ्टीन मोल्स हैं अगेन फॉर्म किसके? O2 gas के। और ये 10 मोल जो है कि होंगे कंज्यूम्ड। तो जो रिएक्टेंट होगा वो कंज्यूम होगा, इसके 10 मोल कंज्यूम होने पे इसके 10 मोल फॉर्म होंगे और इसके 15 मोल फॉर्म होंगे। हमसे पूछा रहा था कि कितने मोल्स KCl के बनेंगे, तो डायरेक्टली बोल सकते हैं मोल्स ऑफ KCl जो फॉर्म हो रहा है वो होगा आपका आ, कितना हो गया 10। मोल्स ऑफ O2 अगर देखें तो ये हो जाएगा आपका 15 मोल्स, बट हमसे यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ O2 पूछा जा रहा था, तो वॉल्यूम ऑफ O2 आप निकाल सकते हैं। Volume of O2 will be given by moles of O2 into 22.4। ये अपन डिस्कस कर चुके हैं मोल्स ऑफ वॉल्यूम का रिलेशन। अगर कंडीशन 0 डिग्री सेंटीग्रेड 1 एटीएम कंडीशंस होती है तो एक मोल के करस्पॉन्डिंग वॉल्यूम 22.4 लीटर्स होता है, तो एन मोल्स के करस्पॉन्डिंग इतना वॉल्यूम होगा, तो that will simplify to 15 into 22.4 litres which is 224 plus 112, that will come out to be 336 liters. That will be the final answer of this problem. तो स्टूडेंट सवाल को देखते हैं अपन। इसके अंदर अपने पास एक कंपाउंड है Fe2O3 ferric oxide, जो कि डिकम्पोज कर आपको Fe3O4 दे रहा है और साथ में दे रहा है आपको O2 gas. और हमसे पूछा है, पूछा जा रहा है कि कितना वेट Fe2O3 का रिक्वायर्ड होगा to obtain 64 gram O2 gas. Also we need to determine the moles of Fe3O4. Fe3O4 कितना बनेगा उसके मोल्स डिटरमाइन करने हैं। तो अगेन एक सिंपल सा इलस्ट्रेशन है और आप पहले इस सवाल को लिख सकते हैं और इसी के नीचे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो अगेन सॉल्व करने का जो सबसे पहला तरीका होगा या जो पहला स्टेप होगा वो होगा बैलेंसिंग। तो हमें रिएक्शन को बैलेंस करना होगा। आप देख सकते हैं इसमें दो ही एलिमेंट है, आयरन और ऑक्सीजन। तो आयरन को बैलेंस करते हैं। यहाँ पे आयरन अपने पास थ्री है, यहाँ पे टू है। अगर यहाँ पे मैं थ्री कर दूं और यहाँ पे अगर मैं कोफिशिएंट टू रख लूँ तो आप देख सकते हैं कि आयरन बैलेंस हो जाएगा। आयरन यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, आयरन यहाँ पे भी सिक्स हो जाएगा। बात करें अगर ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन ऑलरेडी यहाँ पे नाइन है अपने पास, यहाँ पे एट ऑलरेडी हाफ ओ टू लिखा था, मतलब ये ऑलरेडी एक था यहाँ पे अपने पास, तो ये हो जाएगा नाइन और यहाँ पे भी अपने पास नाइन ऑक्सीजन है। तो आप देख सकते हैं कि रिएक्शन आपका बैलेंस हो चुका है। अगेन इस बैलेंस रिएक्शन को इंटरप्रेट कैसे करेंगे, तो इंटरप्रिटेशन के लिए हम बोल सकते हैं कि अगर इसके थ्री मोल कंज्यूम होंगे, ध्यान रखना मोल्स के टर्म्स में इंटरप्रेट कर रहे हैं हम लोग, हमेशा मोल के टर्म्स में करेंगे। अगर इसके थ्री मोल कंज्यूम होते हैं तो इसके टू मोल्स फॉर्म होंगे और इसका हाफ मोल बनेगा, राइट। हमें इंफॉर्मेशन गिवन किसका है, हमें इंफॉर्मेशन गिवन है O2 का। हमें दे रखा है कि O2 का अमाउंट कितना बन रहा है, इसका वेट आपको दे रखा है 64 ग्राम। तो 64 ग्राम O2 के करस्पॉन्डिंग अगर आप O2 के मोल्स निकालें तो मोल्स ऑफ O2 जाएंगे 2, तो बेसिकली इवेंचुअली 2 मोल्स बन रहा है।
तो हाफ मोल बनाने के लिए इसके टू मोल्स बनेंगे और इसके थ्री मोल कंज्यूम होंगे, या हाफ मोल बनाने के लिए इसके थ्री मोल कंज्यूम होंगे। तो ऑफकोर्स जब इसका वन मोल बनाएँगे तो इसके फोर मोल्स बनेंगे और इसके सिक्स मोल कंज्यूम हो जाएँगे, राइट। तो अगर इसके टू मोल मुझे बनाने हैं तो टू मोल बनाने के करस्पॉन्डिंग इसके एट मोल्स बनेंगे और इसके ट्वेल्व मोल कंज्यूम होंगे। तो ये ट्वेल्व मोल्स है क्या? This are the moles of Fe2O3 consume. हमसे पूछा रहा था कि इसका कितना वेट कंज्यूम होगा, तो अगर हमें मोल्स आ चुका है तो हम लोग इसके करस्पॉन्डिंग वेट भी निकाल सकते हैं। तो बोल सकते हैं कि जो weight of Fe2O3 consume होगा that will be given by वही मोल्स आपके पास 12 into Fe2O3 का ग्रामोलर mass which is, uh, 56 into 2 112 plus 48 160, तो ये जाएगा आपका 160 ग्राम्स। सिंप्लीफाई अगर करें तो ये हो जाएगा 1600 प्लस 320, that is 1920 grams. तो ये तो वेट होगा किसका, Fe2O3 का जो बन रहा है, सॉरी जो कंज्यूम होगा। और आपसे पूछा था कि कितने moles Fe3O4 के और बनेंगे, तो ये भी देख सकते हैं, ये हो जाएगा आपका moles of Fe3O4 form. तो that will be the answer of this problem. आइए एक और नया सवाल करते हैं। In this we need to determine weight of residue left on decomposition of 200 gram calcium carbonate. 200 gram calcium carbonate को हीट करने पर कितना वेट रेसिड्यू का बचता है। इस सवाल के लिए हमें कुछ एक चीज़ें पहले पता होनी चाहिए। एक दो जनरल कॉन्सेप्ट जो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, है ना, नोट करके हम लोग नोट कर, अ, लिख सकते हैं, इसको ऑब्जर्व करेंगे अपन और ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। किसी भी मेटल कार्बोनेट को अगर आप डिकम्पोज करें, कोई भी मेटल कार्बोनेट अगर हम ले लेते हैं और इसको हीट करने पर तोड़ते हैं, तो डिकम्पोज कर कर आपको मेटल ऑक्साइड देगा अलॉन्ग विद CO2 gas. तो किसी भी मेटल कार्बोनेट को डिकम्पोज करने पर आपको मेटल ऑक्साइड देगा अलॉन्ग विद CO2 gas. हालाँकि इसके कुछ एक्सेप्शन भी है। यहाँ पर जो एक्सेप्शन आएँगे वो होंगे carbonates of sodium, potassium, rubidium, caesium and ammonium. दो अमोनियम मेटल नहीं है पर ठीक है, इसका कार्बोनेट भी डिकम्पोज इस तरीके से नहीं करेगा। तो सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम और अमोनियम, इनके मेटल कार्बोनेट इस तरह से डिकम्पोज नहीं करेंगे। इनको छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे मेटल कार्बोनेट इसी तरह से टूटते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आपको I think so पता भी होगा, अगर नहीं पता है तो एकदम स्टार मार्क करके ध्यान रखना इस इन्फॉर्मेशन को कि कोई भी मेटल कार्बोनेट जो होता है वो डिकम्पोज कर कर आपको मेटल ऑक्साइड और CO2 gas देता है। तो यहाँ पर अगर अपने पास जैसे कैल्शियम है तो कैल्शियम कार्बोनेट है अपने पास, और अगर इसको मैं तोड़ूं या इसको डिकम्पोज करें तो डिकम्पोज कर कर आपको यहाँ पे देगा calcium oxide along with CO2 gas.
CO2 gas यहाँ पे आपका उड़ जाएगा और जो रह जाएगा वो होगा कैल्शियम ऑक्साइड। जो रह जाता है इसको हम बोलते हैं रेसिड्यू, और इसी का हमें वेट कैलकुलेट करना है। रेसिड्यू मतलब जो बेसिकली आपका फाइनली कंटेनर में रहेगा। अगर एक ओपन कंटेनर में कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करें, डिकम्पोज करें, तो CO2 आपका वेपराइज कर जाएगा, उड़ जाएगा, और जो रह जाएगा वो होगा कैल्शियम ऑक्साइड। जो रह जाता है उसको हम बोलते हैं रेसिड्यू। इसका हमें वेट निकालना है। तो कैसे अप्रोच कर सकते हैं अपन? सबसे पहले हमें यहाँ पे दे रखा है 200 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट, तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोग यहाँ पे मोल्स निकाल सकते हैं। तो 200 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट के करस्पॉन्डिंग जो मोल्स हो जाएँगे कैल्शियम कार्बोनेट के, वो हो जाएँगे आपके 200 upon 100, that will simplified to 2। Secondly इस रिएक्शन को अगर बैलेंस करें तो कैल्शियम बैलेंस है, कार्बन भी बैलेंस है और ऑक्सीजन बैलेंस है, तो ऑलरेडी रिएक्शन बैलेंस है। तो यहाँ पर अपन बोल सकते हैं कि भाई इसके 1 मोल के कंजम्पशन से इसका 1 मोल फॉर्म होगा। रेसिड्यू से हमें इंटरेस्टेड है, CO2 में हम लोग इंटरेस्टेड नहीं है। तो भाई इसका अगर 1 मोल कंज्यूम होता है कैल्शियम कार्बोनेट का, तो हम बोल सकते हैं कि 1 मोल कैल्शियम ऑक्साइड का बनेगा। तो यहाँ पर अगर इसके 2 मोल कंज्यूम होंगे तो आपको यहाँ पर 2 मोल मिलेंगे कैल्शियम ऑक्साइड के, और यही रेसिड्यू है। इसका हमें अगर वेट निकालना है तो वेट निकाल सकते हैं अपन। तो वेट ऑफ कैल्शियम ऑक्साइड जो हमें यहाँ पे मिलेगा that will simplify to कितना जाएगा इसका वेट, तो मोल्स आपके 2 है और इसका ग्राम मोलर मास अगर देखें तो 56 होता है, तो that will simplify to 112 gram. तो this will be the weight of residue और ये आपका इसका आंसर होगा। एक इन्फॉर्मेशन और जो इसके अंदर आप देख सकते थे, जैसे मैंने आपको बताया कि ये टूट कर आपको ऐसा देता है। इनमें क्या होगा, अगर सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम और अमोनियम इनके कार्बोनेट अगर आप को हीट करेंगे तो आप पाएँगे कि ये नहीं टूटते हैं, there will be no reaction in this case. Ammonium वाले केस में आपको ठीक है कुछ और मिलेगा, बट क्या ठीक है। अमोनियम वाला केस अगर देखें तो अमोनियम वाले केस को हटा देते हैं यहाँ पे अपन, इसको अपन आगे से अलग से डील करेंगे। बट अगर सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम या सीजियम इनके कार्बोनेट को अगर आप हीट करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके अंदर कोई भी रिएक्शन नहीं होता, ये स्टेबल होता है, ये नहीं टूटते हैं। बाकी मेटल कार्बोनेट अगर अपन हीट करेंगे तो इससे से डिकम्पोज करेंगे, आपको मेटल ऑक्साइड देगा अलॉन्ग विद CO2 gas. तो स्टूडेंट्स आइए कुछ और सवाल सॉल्व करते हैं बेसिक स्टोइकियोमेट्री के ऊपर। हमने अभी तक कुछ सवाल ले रखे हैं, कुछ और एलिमेंट्री सवाल लेते हैं। जैसे in this problem we need to determine weight of residue form and total weight lost on decomposition of 2 mole zinc nitrate. हमारे पास 2 मोल जिंक नाइट्रेट है जिसको डिकम्पोज करना है, तो हमें अगेन बताना है कि इसके अंदर कितना रेसिड्यू फॉर्म होगा और इसके अंदर कितना वेट लॉस्ट होगा। अगेन कुछ और इन्फॉर्मेशन जो आपको यहाँ पे मैं दूँगा, इस केस में हम बात कर रहे हैं मेटल नाइट्रेट का। तो मेटल नाइट्रेट किस से डिकम्पोज करते हैं, अगेन यहाँ पर हम लोग ये नोट करेंगे। हालाँकि ये इन्फॉर्मेशन आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में वापस देखेंगे, पर फिर भी मोल कॉन्सेप्ट में भी हमें ये इन्फॉर्मेशन मालूम होना चाहिए। तो किसी भी मेटल नाइट्रेट को अगर आप डिकम्पोज करते हैं हीट करते हैं तो हीट करने पर ये डिकम्पोज हो जाएगा, टूट जाएगा और टूट कर आपको देता है ये metal oxide along with NO2 gas. Metal oxide आपका रेसिड्यू होगा अलॉन्ग विद NO2 gas जो कि आपका वेपराइज कर जाएगा, अलॉन्ग विद O2 gas जो कि अगेन आपका वेपराइज कर जाएगा। ये एक जनरल केमिकल रिएक्शन है corresponding to metal nitrate. Metal nitrate अगर डिकम्पोज करेंगे तो आपको देखकर आपको टूट कर metal oxide, NO2 gas, NO2 gas देते हैं। एक इन्फॉर्मेशन और बताता हूँ, O2 आपका कलरलेस गैस है, ये तो हमें मालूम है इसी डेफिनेटली। NO2 gas जो आपको मिलता है ये रेडिश ब्राउन गैस होता है, तो यहाँ पर आपको कलरलेस गैस और रेडिश ब्राउन गैस मिलेगा NO2 का, राइट। अगेन क्या इसमें कोई एक्सेप्शन है? इसमें भी एक्सेप्शन है हमारे पास, एक्सेप्शन है आपका यहाँ पे again sodium, potassium, rubidium, caesium and ammonium, इनके मेटल नाइट्रेट इस तरह से डिकम्पोज, इनके नाइट्रेट इस तरह से डिकम्पोज नहीं करेंगे। कैसे करेंगे वो भी देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें सोडियम का, सोडियम नाइट्रेट अगर टूटेगा तो कैसे टूटेगा, डिपेंड करता है किस टेम्परेचर पे आप इसको डिकम्पोज कर रहे हैं। मान लो 500 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको अगर मैं डिकम्पोज करता हूँ या तोड़ता हूँ तो 500 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये टूट कर आपको नाइट्राइट देता है, which is sodium nitrite NaNO2 along with liberation of O2 gas. तो 500 डिग्री सेंटीग्रेड पर टूट कर ये O2 gas आता है और सोडियम नाइट्रेट जनरेट करता है। और अगर इसको फर्दर हीट करें अपन करीब 800 डिग्री सेंटीग्रेड तक तो ये डिकम्पोज कर कर ये जो सोडियम नाइट्रेट है ये भी फर्दर टूटेगा और ये टूट कर आपको सोडियम ऑक्साइड देगा, साथ में आपको देगा नाइट्रोजन गैस और साथ में आपको देगा O2 gas. ये रिएक्शन बैलेंस नहीं कर रहा हूँ, बैलेंस हम लोग कर सकते हैं। प्रोडक्ट क्या बन रहे हैं वो अपन देख लेते हैं। तो 500 डिग्री सेंटीग्रेड पे आपको सोडियम नाइट्रेट और O2 gas मिलता है और 800 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमें सोडियम ऑक्साइड, N2 और O2 gas मिलेगा। तो ये ऑफकोर्स डिफरेंट वे में बिहेव करेंगे। ऐसा किसके साथ होगा? सिमिलरली ऐसा सोडियम के साथ होगा, पोटेशियम के साथ होगा, रूबिडियम के साथ होगा, सीजियम के साथ होगा, अमोनियम के साथ एक डिफरेंट टाइप का रिएक्शन होगा जो हम लोग आगे कभी देखेंगे। पर अगर इनको छोड़ दिया जाए तो बाकी जितने भी मेटल नाइट्रेट है वो डिकम्पोज करके आपको metal oxide, NO2 gas, NO2 gas देंगे। अगेन ये इन्फॉर्मेशन हमेशा बाय हार्ट करना है। तो इस सवाल को देखते हैं अपन। इस सवाल के अंदर हमारे पास टू मोल जिंक नाइट्रेट थे जो डिकम्पोज कर कर आपको जिंक नाइट्रेट अगर डिकम्पोज करेगा तो डिकम्पोज करके आपको जिंक ऑक्साइड, NO2 और O2 gas देगा। आइए सबसे पहले इसका रिएक्शन लिखते हैं। तो जिंक नाइट्रेट हमारे पास सैंपल है, इसको आपने हीट करा कि टूटेगा, डिकम्पोज कर कर आपको देगा zinc oxide of course as a residue along with NO2 gas along with O2 gas.
तो सबसे पहला काम अपना रिएक्शन को बैलेंस करना होगा। जिंक ऑलरेडी बैलेंस है, नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे आप टू कर सकते हैं, तो नाइट्रोजन बैलेंस हो जाएगा। ऑक्सीजन कितने अपने पास, थ्री इंटू टू सिक्स, यहाँ पर एक है, यहाँ पर फोर आ चुके हैं, फाइव, तो बैलेंस करने के लिए यहाँ पे अपन हाफ ओ टू गैस कर सकते हैं। देख सकते हैं इस तरीके से आप रिएक्शन को बैलेंस कर सकते हैं। बैलेंस करने का मतलब जितने एटम्स एल एच एस में होंगे उतने एटम्स आपके आर एच एस में होंगे। और इसके बाद हम बेसिकली यूनिटरी मेथड से इसको फॉलो करेंगे। यूनिटरी मेथड से कैसे भाई, बेसिकली हमें ये बताएगा, हमें बताएगा कि अगर इसका एक मोल टूटेगा तो इसके एक मोल टूटने से इसका एक मोल फॉर्म होगा, इसका टू मोल फॉर्म होगा और इसका हाफ मोल फॉर्म होगा। सिर्फ यूनिटरी मेथड, स्टोइकियोमेट्री या मोल कॉन्सेप्ट के अंदर हमें सिर्फ यूनिटरी मेथड ही फॉलो करना होता है। यूनिटरी मेथड से आप सारे सवाल कर सकते हैं। तो वन मोल के करस्पॉन्डिंग ऐसा होगा, हमारे पास यहाँ पर जिंक नाइट्रेट के टू मोल्स थे, तो अगर इसके टू मोल्स डिकम्पोज करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके टू मोल्स फॉर्म होंगे, इसके यहाँ पे फोर मोल्स फॉर्म होंगे और यहाँ पर आपके पास इसके वन मोल फॉर्म होगा। रिमेंबर दिस, ये और ये आपका वेपराइज कर जाएगा और ये बेसिकली आपका रह जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका रेसिड्यू। तो ये तो रेसिड्यू है जो बच जाएगा और बाकी आपका वेपराइज कर जाएगा। तो हमसे इसमें पूछा रहा था कि कितना वेट रेसिड्यू का होगा, तो अगर हमें मोल्स मिल चुके हैं तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर अगर सॉल्व करें तो हम बोल सकते हैं कि जो वेट ऑफ रेसिड्यू होगा वो होगा आपका टू इंटू इसके टू मोल्स हैं into gram molar mass of gram molar mass of zinc oxide. Zinc oxide का अगर ग्राम मोलर मास देखें, जिंक 65 होता है अप्रोक्सीमेटली, तो 65 plus 32 that will come out to be 97। तो ये जाएगा आपका two into ninety seven grams, that will simplify to 194 grams. तो ये तो जाएगा आपका वेट ऑफ रेसिड्यू फॉर्म। और जो वेट लॉस होगा, वेट लॉस होगा इनकी वजह से, ये जो आपके गैसेस हैं इनकी वजह से आपका वेट लॉस होगा। तो कितना होगा, अगर इसके फोर मोल्स हैं तो फोर मोल्स के करस्पॉन्डिंग आप देख सकते हैं कि इसका फोर मोल्स है तो फोर मोल्स के करस्पॉन्डिंग इसका ग्राम मोलर मास होता है 46, तो फोर इंटू फोर्टी सिक्स इतना वेट यहाँ पे इसकी वजह से लॉस होगा, प्लस इसका वन मोल और वन मोल के करस्पॉन्डिंग इसका जो वेट आएगा वो आएगा 32 ग्राम्स। आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। इसके फोर मोल्स बन रहे हैं तो ये उड़ जाएँगे, इसके वन मोल बन रहे हैं उड़ जाएगा, तो फोर मोल के करस्पॉन्डिंग इसका ग्राम मोलर मास 46 होता है, तो फोर इंटू फोर्टी सिक्स कितना जाएगा ये, one sixty plus twenty four around one eighty four, तो वन एटी फोर यहाँ से आएगा आपका और थर्टी टू यहाँ से आएगा, तो one eighty four plus thirty two, one eighty six plus thirty basically ये जाएगा आपका टू वन सिक्स ग्राम। तो ये टू वन सिक्स ग्राम जो होगा आपका वो वेट लॉस होगा और वेट ऑफ रेसिड्यू जो होगा वो इतना होगा। ये इसके अंदर आपसे पूछा जा रहा था।
तो स्टूडेंट्स लेक्चर थर्ड का आपका जो होमवर्क होगा, होम असाइनमेंट, आपको एक्सरसाइज वन में पार्ट वन का सेक्शन बी और सी करना है। एक्सरसाइज वन का पार्ट टू का ही सेक्शन बी और सी भी करना है आपको। एक्सरसाइज वन पार्ट थर्ड में जो कि आपका मैच द कॉलम है, उसमें आपको फर्स्ट मैच द कॉलम करना है। Exercise two part one part two में भी आपको कुछ सवाल करने हैं। पार्ट वन में आपको करना है सेकंड थर्ड फोर्थ और पार्ट टू का आपको करना है सेकंड सवाल। अगेन इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के स्टार्टिंग में पहले डिस्कस करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे।